नमस्कार मित्रों, पुनिस इस्टॉलोजी हिंदी के अगले वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मंगल का गोचर मेश राशी में 16 अगस्त को होने वाला है मंगल मेश राशी में 16 अगस्त से लेकर के 10 सेटमबर तक 10 सेटमबर तक मारगी रहेंगे 10 सेटमबर को मंगल वक्री होकर के मीन राशी के और प्रस्थान करने की शुरुवात करेंगे मीन राशी के और प्रस्थान करेंगे मंगल मीन राशी में पहुँचने के बाद वहाँ पे वक्री से मारगी होकर के ततपश्चात मेश राशी में फिर से प्रवेश करेंगे और फिर मेश राशी में 22 फरवरी 2021 तक बने रहने के बाद उस 22 फरवरी 2021 को वो बिशब राशी में गोचर करेंगे छे महिने का ये जो मार्स का ट्रांजिट है, मंगल का गोचर है इस पर मैंने एक वीडियो बनाया था, उसका लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में, पिंट कमेंट में मिल जाएगा अगर आप उसे देखना चाहते है जरूर देखें, उसे जरूर देखें ताकि आपको एक पूरी जानकारी मिले मैंने आपसे यह वादा किया था कि मैं वीडियो को तोड़ तोड़ के प्रस्तुत करूँगा मंगल की हर एक मूव्मेंट पे एक वीडियो बनाऊंगा तो पहली जो मूव्मेंट है, वो है मंगल का मारगी होना मंगल का मारगी मूव्मेंट मेश राशी में तो आईए जानते हैं इसके बारे में विस्तरत रूप से क्या होगा मंगल का मेश राशी का फल आपके उपर जुड़े रहें इस चैनल के साथ इसको लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप और मैं हमेशा जुड़े रहें मेर अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो नीचे दिये गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो इमेल आईडी है, उस इमेल पर आप मुझे कॉंटाट कर सकते हैं सोशल मीडिया में, फेस्बुक, ट्विटर और इंस्टरग्राम पे मेरी आश्टो की छोटी-छोटी अपडेट्स आती रहती हैं क्योंकि सबका वीडियो बनाना संभव नहीं है, तो उन्हें आप फॉलो करें ताकि आपको मिले कुछ मोटिवेशन, कुछ इंस्पिरेशन और बहुत सारे अस्ट्रोजिकल इन्फरमेशन. मंगल पुरिशार्थ के ग्रे हैं मंगल उमंग है उत्सा है जोश, जुनून, पावर, युद्ध, युद्धकॉशल, युद्धा, पराक्रम, बाहुबन, भाईचारा ये सब मंगल के प्रतीक है ब्लड प्रेशर, रक्संबंधी किसी भी तरिके का विकार दिल की धड़कन का तेज होना या कम होना जोश में होश खो बैठना, गुस्सा बहुत आना और बिना सोचे समझे किसी काम को करना किसी भी प्रयास को तब तक करते जाना जब तक आपकी उर्जा समाप्तना हो जाए ये मंगल का विकार कहलाएगा इसके स्वामी मंगल जब मारगी होकर के सुवग रही होते मेश राशी में जाते हैं तो ये बहुत ज़्यादा पाउरफल, बहुत शक्तिशाली हो जाते है मेश राशी है तो धर्म की राशी, धर्म तरिकोर्ण की पहली राशी काल पुरुष की पहली राशी तो बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस दिखाती है ये किसी चीज की शुरुआद बताती है मंगल मीन राशी में गंडान्त में, जल तत्व में अपने आत्मा को धोने के बाद, आत्मा को जिसको बोलते हैं रिजुवनेट करने के बाद, नया करने के बाद, जब वो मेश राशी में जाते हैं, तो एक नई शुरुवात, नई उमंग लेकियात, एक नई उर्जा, नई स्फूर्थी पैदा क कैसे करना है, इस मंगल के गोचर को सिर्फ मंगल से न देखें, इसमें सूर्य, बुध, केतु, सब का उतना ही प्रभाव है, क्योंकि जब जिस दिन मंगल का गोचर मेश राशी में होगा, अगले ही दिन, बुध का गोचर सिम्भ राशी में हो जाएगा, उसके एक दिन पह और के तु आल्रेडी मूलनक्षत्र के गंडानत पे चल रहा है यानि 16, 17, 18, 19, 20, 21 इन जो एक हफ़ते का जो टाइम पीरियड है इस टाइम पीरियड में होने वाले किसी भी घटना पे गौर करना बहुत जरूरी है इस पे विचार करना बहुत आवश्यक हो जाता है क्योंकि आप इन दिनों जो होने वाले घटनाए हैं वो आपके जीवन से उस तार से जोड़ी है जो तार आपकी रूट्स तक जाता है आपकी जड़ों तक पहुँचता है यानि कि आप अपनी जड़ों को समझ सकते हैं आप अपने आपको पहचान सकते हैं आप अपने आप से युद्ध विराम कर सकते हैं या युद्ध की शुरुवात कर सकते हैं यह देखना होगा कि आप स्वता किस स्थिती में खड़े हैं स्वता किस स्थिती क्या है आपकी म एक दिव्व दृष्टी से देखना बहुत आवश्यक हो जाता है यहाँ पे मंगल सेनापती हैं तो सेनापती अगर गंडांत पार करके आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि युद्ध विराम हटने वाला है दुख की पराजे होने वाली है अशुबता का खात्मा होने वाला है अंधकार समापत होने वाला है पर इसे समापती की और तभी ले जाए जा सकता है जब आप वो युद्ध लड़ने के लिए अपने जीवन में अपने आपको प्रेरित करेंगे अपने आपको रेडी कर लें ये युद्ध आपके भीतर आने वाली बिमारियों से है, अपने भीतर आने वाली बुराईयों से है, अपने भीतर आने वाली दानविय प्रवृत्तियों से है ये समय ऐसा है जिसमें आप किसी भी तरीके का अडिक्शन छोड़ सकते हैं किसी भी तरीके का कोई अगर आपके मन में बुरी भावना है उसे छोड़ सकते हैं कोई आपके मन में किसी के प्रती गुस्सा है तो उसे आप त्याग सकते हैं और एक बहतर व्यक्तिक बहतर इंसान बन सकते हैं मंगल बहुत ज़्यादा उर्जा लेकर के आ रहे हैं इसका मतलब ये भी है कि वो हमारे आक्रोश को बढ़ाएगा गुस्य को बढ़ाएगा, हडबढ़ाहट को बढ़ाएगा जल्दबाजी के चक्कर में कहीं ये नहों कि कोई गलत कदम उठा ले कहीं ऐसा नहों कि पुरुशार्थ के घमंड में हम कोई ऐसा स्टेप उठा ले जो कि हमें पतन की ओर धकेल दे इस बात का खास ध्यान हम सब को रखना पड़ेगा खास कर अगर मंगल आपकी कुंडले में प्रभावशा लिग रहे हैं आपकी मंगल की राशी है यानि की मेश या वरिशिक राशी है या आप मेश, सिम्ह या धनूलगन या राशी के जातक है अगर आपके शरीर में अगनी तत्व भी परदान है तो भी आपको अपने गुसे को अपने इच्छाओं को काबू करना पड़े या कि मंगल मेश राशी में नई इच्छा शक्ती का वरदान देते हैं ये इच्छा शक्ती हमें बहुत आगे ले जा सकती है किसी भी कारे को करने में लेकिन इच्छा की मनो काम ना करनी है इच्छा की लालसा में नहीं जीना इच्छा पूरती के लिए नहीं जीना इच्छा होनी चाहिए गंतव्य के निरधारण के लिए लेकिन गंतव्य तक पहुँचने के लिए इच्छा की नहीं पुरुशार्थ की जरुवत होती है और मंगल इन दोनों के स्वामी है लेकिन आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन सी एनरजी आप अभी अब्जॉब कर रहे हो जैसे एलेक्ट्रिसिटी उसे अगर आप बल्ब में लगा दो तो रौशनी बिलती है हीटर में लगा दो तो हीट बिलती है उसे आप साउंट सिस्टम में लगा दो तो आपको ध्वनी उत्पन होती है यानि उर्जा वही है उप्योग भिन भिन प्रकार के है आप कौन सा उपयोग करते हो इस पे बहुत ज़रा डिपेंड करेगा कि आपके जीवन में ये दशा कैसे फलित हो रही है Communication ये भी बहुत important है बात करने का तरीका ये भी बहुत important है लेकिन मंगल बड़ी तेजी से आगे जा रहा है मेश राशी में और 4 degree तक मंगल जब मेश राशी में आके जाते है उसके बाद वो वक्री हो जाते है तो मंगल का ये मार्गी जो गति है ये इसकी वक्र गति से समझी जा सकती है कोधे आगे मंगल वक्री हो रहे है तो ऐसा 20-25 दिन में क्या हो जाएगा हट बड़ा हट गबढ़ाट में किया गया कोई भी काम फटा फट कोई किया गया काम आपको कटनाईयों में डाल सकता है किसी भी तरीके का इंवेस्टमेंट आपको पैसों को लेकर के बहुत परिशानी में डाल सकता है स्वास संबंधी ध्यान देने की बहुत ज़्यादा जरुवत है आपको इस टाइम फ्रेम में और ये भी आपको ध्यान रखना है कि जब मंगल वक्री हो रहे हैं तब मंगल अपने व्रिशब नवामश में होते हैं यानि पूरा वर्गोत्तम पार करने के बाद मंगल वक्री हो रहे हैं तो कोई ने कोई गलती जरूर होगी आपस जिसे ठीक करने के लिए आप फिर वापस मंगल के मीन राशी में प्रवेश करने का वेट करना पड़ेगा डबल मेहनत करनी पड़ेगी दो बार काम करने पड़ेंगे मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा करेक्शन करना पड़ेगा तो क्या फाइदा यानि अभी आपके लिए गए डिसिजन्स को पहले आप प्लानिंग मोड में रखें फिर जब मंगल मीन राशी में जा रहे हैं तो जब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा तिकिन उस वक्त आप थोड़ा आडिटिंग करें उस चीज़ की और फिर जब वापिस मंगल में इस राशी में प्रवेश करते उसे एग्जेक्यूट करें मंगल इसी तरीके से करेगा इस लाइक अभी वो पता करने आया है कि बैटल फिल्ड का सिन्यारियो क्या है वापिस अपने आपको चार्ज करेगा और वापिस एक फाइनल विज्डम ले करके मार्स आता है मंगल आते हैं और फिर युद्ध को जीतने में राजा की मदद करते हैं तो इनी सब चीजों को देखते हुए ये बाते भी देखने जरूरी है जिसमें मैं आपको एक बात जरूर बताऊँ कि मंगल जो आज करने वाले हैं वो जनवरी 2021 में होने वाले चीजों को भी दिखाएगा क्योंकि सूर्य का मकर राशी का गोचर 14 जनवरी 2021 को होता है 13, 14, 15 जनवरी के आसपास सूर्य का गोचर मकर राशी सूर्य उत्तरायन होते हैं उस वक सूर्य मंगल की उच्च राशी मकर राशी में प्रवेश करते हैं शनी के साथ प्रवेश करते हैं ब्रैस्पती के साथ सूर्य होंगे और मंगल की स्थिती मेश राशी में होगी बहुती बहुती अत्याध्धुनिक कॉंबिनेशन ग्रहों की स्थिती बनती है पाउरफुल स्थिती बनती है इसका मतलब यही है कि difficult time भी आ रहा है आपको जीतना पड़ेगा युद्ध में कोई सकुषल युद्ध तो होता नहीं युद्ध में युद्ध के रूपी सारे दृष्य देखे जाते हैं उतार चड़ाव देखे जाते हैं घाव पड़ने मतलब आपको मेहनत करनी पड़ेगी सेहना पड़ेगा चीजों को आसान नहीं है कुछ भी लेकिन विजय मिल सकती है ये मंगल आपको यश देंगे, सम्मान देंगे, विजय देंगे भूमी संबंधी कारे में, कोट केस में जिताएंगे सत्य का अगर आप साथ देते तो सत्य की विजय होगी आध्यात्म का साथ देते तो आध्यात्म की विजय होती आध्यात्म का पराप्त करोगे मने उर्जा है कहीं भी लगा दो अच्छे में लगाओगे तो अच्छा परिणाम देगी बुरे में लगाओगे तो बुरा परिणाम देगी लेकिन एक बात याद रहे शनी मंगल से दस्वे भाव में वक्री चल रहे हैं और विराजमान भी रहेंगे यानि मंगल के कर्म स्थान पे शनी हैं हडबडा नहीं सकते शनी मंगल को अगर कर्म करना है तो उसे शनी की अनुमती चाहिए होगी और शनी की अन्यमती तभी मिलेगी अगर वो कारे अच्छे परिणाम देने वाले होंगे और अगर आपने अच्छे परिणाम देने वाले कारे किये तो शनी की कृपा आप पे रहेगी अनिथा मंगल और शनी दोनों का प्रभाव आप पे खराब हो जाएगा खासकर आपको एक स्थान के बारे में सोचना है तुला राशी इसमें तुला राशी सबसे ज़्यादा प्रभावी थे क्योंकि मंगल की सब्तम दृष्ठी तुला पर पढ़ती है और श्यनी की दसवी दृष्ठी तुला पर पढ़ती है तो जहां भी आपकी तुला राशी होगी, वो प्रभाव, वो भाव सबसे ज्यादा नश्ट होगा, सबसे ज्यादा नुकसान उसी भाव को पहुँचेगा, तो यह है, आपको यह दो देख समझ के करना है, तीन-चार भावों को आपको देखना है, मेश कहा है, तुला कहा है, मकर कहा है, इन भावों को देखने के बाद, तुला राशी को प्रोटेट करने के लिए महालक्ष्मी के राधना करें, और मंगल और शरी से एक अनुमती लेने के लिए, एक उर्जा के अनुमती लेने के लिए, और उर्जा प्रभाँ आपके शरीर में एक कुंडलनी एक आध्यात्मिक आपको एक शक्ति दे और कारे करने की शक्ति दे धन कमाने की शक्ति दे कौशल की शक्ति दे रोश्णी की और आगे बढ़ने की शक्ति दे इसके लिए आपको अनमान जी बजरंग बली की अराधना करनी होगी अन्मान चालिसा पढ़े या सिंपल बजरंग बली की उपास ना करे अन्मान जी की उपास ना करे आपको इससे बहुत लाब मिलेगा गुस्सा ना करे गुस्से को जताएं भी नहीं और सौफ्ट होकर के भाईचारे के साथ मिलके रहे और किसी भी तरीके से इंटरनेट में निगेटिपिटी न डालें क्योंकि मंगल विद्यूत है राहू इस वक्त बैठे हुए हैं मितुन राशी में वो जाने वाल हैं टॉरस में वो जाते जाते मिरिक शिरा के थ्रूप कुछ कम्यूनिकेशन स्प्रेट करके जा सकते हैं बुद्धी लगा करके चलें और ये आपके एक्शन रेपरकेशन क्या देंगे परिणाम क्या देंगे वो सोचते हुए आप कारे को करें जो की उचित भी रहेगा चाहे कोई भी परिस्तिती हो इसी के साथ मैं इस वीडियो का अंत करता हूँ उमीद है मार्स का ये गोचर आपके लिए शुबता लाएगा मंगल मंगल है अब सब के जीवन में मंगल लाए इसी मंगल मनोकामना के साथ इस वीडियो का समाप्त करता हूँ मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक लिए मैं आपका हुस्पनीत नमस्ते करता हुस्पनीत नमस्ते करता हुस्पनीत